नमस्ते दोस्तों, कैसे हैं आप? मैं Sujeet Kumar incredible IAS academy में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आज का वीडियो जो है ये Lucent का महासंग्राम है, जिसमें प्राचीन भारत में हम लोग आज कोशिश करेंगे समझने का कि सिन्धु सभ्यता आज इस तरीके से पढ़ेंगे कि आज के बाद सिन्धु सभ्यता से आयोग कहीं से भी क्वेश्चन उठा ले, किसी का गलत हो तो हो, लेकिन आपका गलत नहीं होना चाहिए। इसी अनुरूप में और इसी स्टाइल में पूरा ट्रिकी और बच्चों की तरह कोशिश करेंगे समझने की। लेकिन इससे पहले दोस्तों, जैसे ही लॉकडाउन समाप्त होगा उसके बाद आप किसी संस्था के पीछे भागिएगा तो आपके पास में एक बेहतरीन ऑप्शन है sure success civil services classes, जहां पे बच्चों को पढ़ाया नहीं जाता बल्कि Bpsc के बदलते पैटर्न के अनुसार से उसे सिखाया जाता है। यही वजह है सिक्सटी फिफ्थ Bpsc प्रीलिम्स में थर्टी प्लस हम लोग रिजल्ट दे सके। और बात रही मेंस की, तो ऊपर वाले और आप लोग की दुआ से इसमें भी फिर बताएंगे कि कितना रिजल्ट हम लोग दे सके। डेली ग्रुप डिस्कशन होता है, चाहे प्रीलिम्स का क्लास हो या फिर मेंस का क्लास हो, डेली क्लासेस होता है, पर डे टेस्ट होता है, वीकली टेस्ट होता है। और सबसे बड़ी बात है कि सबसे कम फीस में पूरे पटना में एकमात्र संस्था है जो बच्चों की खिदमत करता है, और वह है श्योर सक्सेस। अगर अधिक जानकारी और भी आपको चाहिए तो नीचे का नंबर जो डिस्प्ले हो रहा है nine double three four seven one zero one four eight पे आप कभी भी किसी भी टाइम में कांटेक्ट करके आगे की और जानकारियां ले सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का सेशन शुरू करते हैं Lucent का महासंग्राम। और इस महासंग्राम में आज हम लोग जो देखेंगे वो सिन्धु सभ्यता को देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे। आइए शुरू करते हैं। रेडियो कार्बन सी फोर्टीन जैसी नवीन विश्लेषण पद्धति के द्वारा सिन्धु सभ्यता का सर्वमान तिथि जो है चौबीस सौ ईसा पूर्व से लेकर सात सौ ईसा पूर्व मानी गई है कि जो सिन्धु सभ्यता है उसकी टाइमिंग चौबीस सौ से लेकर सात सौ ईसा पूर्व है। अब देखिए यहां पे वर्ड एक यूज हुआ है रेडियो कार्बन सी फोर्टी। इसका मतलब क्या होता है? ये एक पद्धति है, साइंस टेक्नोलॉजी है, जिसके अनुसार से इस कार्बन से किसी भी वस्तु में डाल के पता लगाया जाता है कि इसका टाइमिंग पीरियड क्या रहा होगा। मान लीजिए कि अभी जो है, सपोज कीजिए एक मिनट के लिए कि अभी जो है मोबाइल यूज हो रहा है, इसके बाद कोई और टेक्नोलॉजी हो जाए यूज आफ्टर एक हजार साल के बाद में, इससे भी बेहतरीन हो जाए, तो जब ये टेक्नोलॉजी, ये समय जब गॉन हो जाएगा, जब ये समाप्त हो जाएगा, बिल्कुल विलुप्त हो जाएगी, तो जब यहां से खुदाई के टाइम में या कैसे भी किसी भी तरीके से कोई ऐसा पदार्थ, कोई मटेरियल निकलेगा मोबाइल ही टाइप का, तो जब उसमें कार्बन सी फोर्टी डालेंगे तो पता चलेगा कि ये जो यूज किया जाता था ये कौन से टाइम में यूज किया जाता था। तो पता चलेगा इक्कीसवीं सदी में यूज किया जाता था और इसकी टाइमिंग करीब करीब है दो हज़ार बीस के आसपास, दो हज़ार दस और बीस के आसपास का टाइमिंग था जहां पे मोबाइल का यूज सबसे ज्यादा खतरनाक तरीके से हो रहा था और इसकी नुकसान जो है रेडियो एक्टिव रे के कारण जो है मनुष्य के शरीर पे इसका इफेक्ट पड़ रहा था। मतलब कहने का मतलब तो समझ में आ रहा हो ना। तो यही है रेडियो कार्बन सी फोर्टीन। इसी के अनुसार से पता चला कि जो सिन्धु सभ्यता है वो चौबीस सौ ईसा पूर्व से सात सौ ईसा पूर्व तक है, यानी इसका कार्यकाल क्या रहा, अगर इसको भी थोड़ा सा समझिएगा, क्योंकि कई बार ऑप्शन देता है कि सिन्धु सभ्यता का समय क्या था, चौबीस सौ से सत्रह सौ, 1800 से 1900 या फिर 1200 से 2400, ऐसे करके ऑप्शन देके आपको फंसाएगा। तो याद रखिएगा 2400 से 1700 टोटल जो है 700 वर्ष रहा वो सिन्धु सभ्यता का। ऐसे याद रखिएगा 1700 मतलब 700 वर्ष टोटल, 1700 मतलब क्या है, देखिए ट्रिक समझिएगा, 1700 है ना तो इसका मतलब एक हटा दीजिए यानी 700, यानी कि 1700 में 700 अगर जोड़ देते हैं तो ये 2400 पहुंच जाएगा, यानी 2400 से 700 सिन्धु सभ्यता रहा। क्या आप कभी भूलिएगा? आपको लगता है कि आप कभी भूल जाइएगा? और जब मैं क्वेश्चन दूंगा या आयोग क्वेश्चन देगा तो आपका गलत कभी नहीं होगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं, सिन्धु सभ्यता की खोज जो है दयाराम साहनी ने किया था, यानी राय बहादुर दयाराम साहनी, ये तो आपको पता ही रहेगा। नेक्स्ट है सिन्धु सभ्यता का प्राक ऐतिहासिक यानी कि प्रोटो हिस्टोरिक्स अथवा कांस्य यानी कि ब्रॉन्ज युग में रखा जाता है। ध्यान रखिएगा कौन, तो सिन्धु सभ्यता को जो है वो कांस्य युगीन सभ्यता माना जाता और इस सभ्यता के मुख्य निवासी जो थे वो द्रविड़ एवं भूमध्य सागरीय थे। द्रविड़ मतलब क्या, दक्षिण भारत के जो लोग थे उनको द्रविड़ कहा जाता था। ध्यान रखिएगा द्रविड़ और भूमध्य सागरीय वाला जो क्षेत्र है वहां से जो आए लोग होते थे उसी को सिन्धु सभ्यता को कहा जाता था कि यहाँ के मुख्य निवासी इन्हीं को माना जाता सिन्धु सभ्यता। तो याद रखिएगा अगर पूछेगा सिन्धु सभ्यता के मुख्य निवासी कौन थे इनमें से, तो लिख देगा द्रविड़ थे, नागर थे या फिर यादव थे, ऐसे करके ऑप्शन आपको मिला देगा। तो याद रखिएगा द्रविड़ और भूमध्य सागर। ये क्लियर हो रहा है ना? दिमाग में जाना चाहिए, देर हो लेकिन दुरुस्त हो, जो भी डाटा हो अपने माइंड में विदाउट कंफ्यूजन स्टोर होना चाहिए, तभी इसका रिजल्ट आपको आने वाले वक्त में मिलेगा, तभी आप मेंस लिख पाइएगा, वरना पूरा ज्ञान रह जाएगा और आप मेंस नहीं लिखिएगा तो ऐसा ज्ञान किस काम का है, तनिक सोच के देखिए। तो ये कूड़ा के कम थोड़ी है, ये तो कूड़ा आपके लिए ना, जब मेंस ही लिखने का मौका आपको ना मिल पाया तो, इसलिए थोड़ा सा समझ के साथ में और हमारे साथ में आगे बढ़िए। नेक्स्ट है सिन्धु सभ्यता के सर्वाधिक पश्चिमी पुरा स्थल यानी कि दाशक नदी के किनारे स्थित, एक सेकेंड, हाँ, दाशक नदी के किनारे जो है स्थित सुतकांगडोर यानी कि बलूचिस्तान में पड़ता है और पूर्वी पुरा स्थान हिंडन नदी के किनारे आलमगीरपुर जिला मेरठ उत्तर प्रदेश और उत्तरी पुरा स्थल जो है चिनाब नदी के तट पर अखनूर के निकट मांदा यानी कश्मीर में जो है, तथा दक्षिणी पुरा स्थल गोदावरी नदी के तट पर दाइमाबाद जो कि अहमदनगर महाराष्ट्र जिला में पड़ता है, इसी के जो है अनुरूप जो है फैला हुआ था। तो ध्यान रखिएगा, ये जो एक चीज याद रखिएगा, जो सिन्धु सभ्यता का सर्वाधिक पश्चिमी पुरा स्थल जो था, ध्यान रखिएगा, वो दाशक नदी के किनारे था और स्थित कहां पे था, सुतकोंगडोरा माने बलूचिस्तान। अगर आप चले जाइए उत्तर में, हिंदुस्तान के मैप को आप थोड़ा सा खोलिए, उसके उत्तर और पश्चिम, ध्यान रखिएगा उत्तर और पश्चिमी वाला जो क्षेत्र देखिएगा इस तरीके से, ये वाला एरिया ध्यान रखिएगा, उत्तर पश्चिम बलूचिस्तान, ये वाला जो जगह था वो पश्चिम पश्चिम की ओर में पूरा स्थल ये फैला हुआ था। और पूर्वी स्थल जो था यानी सॉरी हाँ, पूर्वी स्थल जो है, पूर्वी कहां होगा, इस वाला एरिया होगा। तो यहां पे जो स्थित था हिंडन नदी के किनारे आलमगीर, जो कि मेरठ उत्तर प्रदेश में पड़ता है। और उत्तरी यानी कि ये वाला जगह पर जो है चिनाब नदी के निकट जो है अखनूर के निकट मांदा, मांदा कहां, तो कश्मीर में है ये वाला इलाका। और लास्ट में दक्षिणी पुरास्थल गोदावरी नदी के निकट, निकट में दायमाबाद जिला अहमदनगर महाराष्ट्र, ये वाला रीजन जो है यहां पे, तो यहां तक ये फैला हुआ था। नेक्स्ट है सिन्धु सभ्यता से सैंधव सभ्यता नगरीय सभ्यता थी। मतलब क्या सिन्धु सभ्यता कहिए या फिर कहिए सैंधव सभ्यता, ये जो थी वो नगरीय सभ्यता थी, ये भी ध्यान रखिएगा। सिंधु या सैंधव दोनों एक ही है, ये नगरीय सभ्यता थी। सैंधव सभ्यता से प्राप्त परिपक्व अवस्था वाले स्थलों में केवल छह को ही बड़े नगर की संज्ञा दी गई है। जितने भी प्राप्त हुए हैं स्थल उसमें से सैंधव सभ्यता में छह को ही बड़े नगरों की संज्ञा दी गई है। सबसे पहला जो है याद रखना है मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, गनवारी लवाला, धौलावीरा, राखीगढ़ी और कालीबंगन। ध्यान रखिएगा, एक बार फिर से सुन लीजिए, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा, ये तो आपको याद ही रह जाएगा। उसके बाद होगा गनवारी वाला, उसके बाद धौलावीरा, राखीगढ़ी और कालीबंगा। यहां जो है छह बड़े नगर की इसमें संज्ञा दी गई है सिन्धु सभ्यता में। चलिए नेक्स्ट आते हैं हड़प्पा। यहां पर सॉरी स्वतंत्रता प्राप्त पश्चिमी हड़प्पा संस्कृति के सर्वाधिक स्थल जो है, हड़प्पा संस्कृति के जो सर्वाधिक स्थल प्राप्त हुए हैं वो कहां से खोजे गए हैं, तो गुजरात से। ध्यान रखिएगा, हड़प्पा संस्कृति के अधिकतर स्थल जो है सर्वाधिक वो गुजरात से खोजे गए हैं। लोथल एवं सुतकोतदा जो है सिन्धु सभ्यता का बंदरगाह था। मतलब क्या सिन्धु सभ्यता में जो वो उस टाइम की सभ्यता थी वहां पे जो बंदरगाह था वो लोथल और सुतकोदा थी, जो बंदरगाह था। बहुत इंपॉर्टेंट है, हमेशा क्वेश्चन पूछा जाता है और हमेशा आप गलत करके आ जाते हैं, लेकिन अब गलत ना हो, याद रखिएगा। लोथल और सुतकोदा मतलब क्या है कि यहां पे जो जगह था ये दोनों, ये उस सिन्धु सभ्यता में ये बंदरगाह था। नेक्स्ट है जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंटों का प्रयोग का साक्ष्य जो है कालीबंगन से प्राप्त होता है। मतलब क्या है, जुता हुआ खेत। अब देखिए यहां पर Trick लगाइए, देखिए अब आज के बाद आप नहीं भूल पाइएगा। यहां तो समझ में आ गया बंदरगाह कौन था, लोथल है। मतलब क्या है, लोथ की तरह चलता है। अब ऐसे याद कीजिए, जो पानी वाला जहाज होता है वो कैसे चलता है, लोथ की तरह बस है, रेंगते रहता पानी में। तो लोथल से ही आपको पता चल जाएगा यानी कि बंदरगाह है। और सुतकोदा मतलब क्या है, सोए हुए, लोथ है मतलब सोए हुए, सुतकोदा, ये दोनों जगह क्या था, ये बंदरगाह था सिन्धु सभ्यता। क्या कभी आप भूलिएगा जिंदगी में, कहां Trick आपको चाहिए, कौन सा Trick चाहिए, ये तो कभी नहीं भूलने वाला और कभी आपका गलत नहीं होगा। अब देखिए नेक्स्ट पॉइंट जो है, जुते हुए खेत और नक्काशीदार ईंट, यहां का प्रयोग जो हुआ कालीबंगन से प्राप्त हुआ है। अब देखिए कालीबंगन मतलब क्या हुआ, बात तो समझ रहे हैं, मतलब क्या एक काला तरह का कोई क्षेत्र है, कोई बंगला है, ऐसे याद रख सकते हैं। जो कि वहां पे क्या होगा, खेत जब जुतता तो कैसा होता, काला। आप खेत को जुतते हुए तो देखे होंगे ना, अब ये मत कहिएगा सर खेत आज तक हम देखे नहीं है, ठीक है। खेत जब जुतता तो क्या हो जाता, पूरे तरीके से काला होता है अंदर का पार्ट्स जनरली।
और नक्काशीदार ईंट होता है, ईंट जो होता है वो पहले मिट्टी का होता है, लेकिन बिना जलाए हुए वो अपनी आकार कभी नहीं ले पाता है, ध्यान रखिएगा। तो देखिए ईंट और जुते हुए खेत पूरे के पूरे क्या होगा, काली एकदम होगा, काली बंगन, तो ऐसे याद हो जाएगा। यानी जुते हुए खेत जो होंगे और जो नक्काशी कीट ईंट की प्रयोग किया होगा वो काली बंगन से प्राप्त हुआ होगा। अब आप कभी भूलिएगा, आजमा के देख लीजिए, हम भी तो देखें कैसे आपको नहीं याद रहता है कि जुते हुए खेत काली होती सर बताया है, और प्लस में जो बताया कि नक्काशीदार ईंट, ईंट तो बिना जले हुआ हो ही नहीं सकता है, यानी काला बिना हुए काम ही नहीं करेगा, उसके बाद उसमें नक्काशी किया जाएगा तो काली बंगन। अब नेक्स्ट जो है मोहनजोदड़ो से प्राप्त स्नानागार संभवतः सैंधव सभ्यता की सबसे बड़ी इमारत है। सैंधव सभ्यता यानी सिन्धु सभ्यता का सबसे बड़ा जो है इमारत वो स्नानागार है, ये तो क्लियर है। मोहनजोदड़ो से जो प्राप्त हुआ, कहां से यह स्नानागार प्राप्त हुआ, तो ध्यान रखिएगा मोहनजोदड़ो से जो प्राप्त हुआ सैंधव सभ्यता में वो स्नानागार सबसे बड़ी इमारत माना जाता। अब क्लियर हो गया, यहां पे कोई प्रॉब्लम। अब आते हैं आगे, नेक्स्ट है सिंधु काल में विदेशी व्यापार कहां से होते थे, तो देखिए तांबा जो है वो खेतरी, बलूचिस्तान, ओमान, यहां से पूछता नहीं, बस थोड़ा सा ध्यान रख लेना। चांदी जो है अफगानिस्तान और ईरान से होता था, सोना जो है कर्नाटक, अफगानिस्तान, ईरान से, एक बार बस पढ़ लीजिए। टीन जो होता था अफगानिस्तान, ईरान से होता था, गोमत जो होता सौराष्ट्र से होता था, लाजवर्त जो है मेसोपोटामिया से होता था, सीसा जो है ईरान से होता था। तो थोड़ा सा बस एक बार पढ़ लीजिए ताकि अगर क्वेश्चन आ भी जाए, अगर किसी को नहीं भी आ रहा तो कम से कम दिमाग में सोच में तो आ जाए कि ऑप्शन से पकड़ ले। एक बार तो मैं पढ़ा हूं, सुजीत सर हमको पढ़ाए थे और बड़ा बेहतरीन तरीके से बताए थे कि एक बार कम से कम सुन लीजिए ताकि अगर नहीं भी आए तो ऑप्शन से आप जो है आंसर को टैकल कर सकते हैं और यहां पे आपको समझ में आ जाएगा। चलिए नेक्स्ट आते हैं, मोहनजोदड़ो से प्राप्त बृहद स्नानागार का एक प्रमुख स्मारक जो है, स्नानागार सबसे बड़ा क्षेत्र था मोहनजोदड़ो से जो प्राप्त हुआ था सैंधव सभ्यता में, ये तो कंफर्म ऊपर में ही आपको बता चुका था। अब मोहनजोदड़ो से प्राप्त बृहद स्नानागार एक प्रमुख स्मारक है जिसके मध्य स्थित जो है स्नान कुंड जो है 11.88 मीटर लंबा है, 17.1 मीटर चौड़ा है और 2.3 मीटर गहरा है। अगर बेवकूफ बनाना चाहे, कुछ ऐसा क्वेश्चन दे दे आयोग, जिसको कहते नहीं है कि मतलब ऐसा बेढंग वाला क्वेश्चन, ताकि आपके कॉन्फिडेंस को डाउन करने के लिए ऐसा क्वेश्चन आयोग यहां से उठा के दे देगा, जिससे आपका कॉन्फिडेंस डाउन हो जाएगा और इस कॉन्फिडेंस को डाउन होते ही डिप्रेशन आपके जिंदगी में इंटर कर लेगा और यहीं से आपका रिजल्ट रुक जाएगा। कुछ क्वेश्चन आयोग जानबूझ के देता है, उसको पता होता है कि इस क्वेश्चन से भी हम छटनी कर सकते हैं स्टूडेंट को, जो कि डिप्रेशन वाला क्वेश्चन डाला जाता है और ये यही लंबाई वाला होता है। इसलिए कभी घबराना नहीं, ऐसा क्वेश्चन है तो दिमाग में फिट कर लीजिए, सबका गलत हो रहा है, किसी का सही नहीं हो रहा, और अगर किसी का सही हो रहा है तो वो जो है तकदीर से सही हो रहा है, किस्मत से हो रहा है, कर्म से सही नहीं हो सकता है। तो ऐसे क्वेश्चन को बस थोड़ा सा जान लेना है बस।
नेक्स्ट है अग्निकुंड लोथल एवं कालीबंगा से प्राप्त हुए हैं। जो अग्नि का कुंड प्राप्त हुआ है वो कहां से होगा? लोथल और कालीबंगा। अब देखिए यहां से आपका क्लियर हो जाएगा। अग्निकुंड, अग्नि मतलब क्या करूं, काला हो रहा है, ईंट पक रहा है, ईंट का नक्काशी कहां से हुआ है? याद कीजिए हमने आपको बताया अभी जस्ट ऊपर कालीबंगन से। खेत जुत रहा, वो भी जुतता तो अंदर से क्या होता, काली रहता है, तो वो कहां से प्राप्त हुआ? कालीबंगन से हुआ। अब अग्नि कहां से मिलेगा? तो ये भी आपको मिलेगा कहां से? अग्निकुंड कालीबंगा से मिलेगा। अब बात रहा लोथल, लोथल को थोड़ा सा ऐसे करके दिमाग रखिएगा कि अग्निकुंड भी जो है वो लोथल से भी प्राप्त हुआ है, लोथल और कालीबंगन से प्राप्त हुआ, क्योंकि उस टाइम में क्या होता था, लोथल क्या था, बंदरगाह था सिन्धु सभ्यता का, ये तो याद ही हो रहा। तो बंदरगाह के टाइम में बहुत दूसरे दूसरे देश के पास में जाया जाता था, तो वहां जब ठंड लगती होगी तो क्या ये लोग अग्निकुंड तो रखते ही होंगे ना, ताकि देह को गर्म करने के लिए। उस टाइम तो इतना टेक्नोलॉजी एसी वगैरह तो था नहीं, तो इस टाइम में क्या था, हीटर वगैरह था नहीं, तो इस टाइम में क्या होता था, तो यहां पे अग्निकुंड को रखा जाता था। क्या कभी भूलिएगा, आजमा के देखिए तो, क्या आपसे कोई क्वेश्चन पूछ दे और आप ना बताइए, ऐसे बताइएगा तो सामने वाला का दिमाग क्रैक कर जाएगा, यार आपको याद कैसे हो गया, इसका कौन सा ट्रिक दिमाग में रखे हो जो फट से बताते हो, क्योंकि थोड़ा सा दिमाग को यूज कीजिए। अग्निकुंड, अग्निकुंड का मतलब क्या होगा, कालीबंगा, जहां पे ईंटों को पकाया जा रहा है, याद रखिए नक्काशी जो की जाती तो ईंटों जब तक पकेंगे नहीं तो अग्नि, तो यहां पे कालीबंगन हो जाएगा। और लोथल जहां पे क्या बंदरगाह है सिन्धु सभ्यता का, लोथल जगह है, तो यहां पे भी क्या किया जाएगा, अग्निकुंड रखा जाएगा, जो कि दूसरे देश में जब बंदरगाह एक देश से दूसरे देश जाता तो ठंड के लिए यूज किया जाता। चलिए नेक्स्ट आते हैं, मोहनजोदड़ो से प्राप्त एक सील पर तीन मुख वाले देवता, ध्यान रखिएगा पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली है मोहनजोदड़ो से, और उनके चारों ओर हाथी, गेंडा, चीता, भैंसा विराजमान है। मोहनजोदड़ो से जो प्राप्त एक सील है जिसमें तीन प्रमुख देवता वाले मिले हैं, तो ध्यान रखिएगा पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली है कहां से, तो मोहनजोदड़ो से। बस इतना याद आपको रखना है। नेक्स्ट है मोहनजोदड़ो से नर्तकी की एक कांस्य मूर्ति मिली है। मतलब क्या है, नर्तकी की हुई, नर्तकी मतलब क्या है, नाचते हुए एक मूर्ति मिली है कांसा की। वो कहां से मिली है, आपसे हमेशा ये क्वेश्चन पूछता है, तो ध्यान रखिएगा मोहनजोदड़ो से मिली है। मोहनजोदड़ो से दो मिली है, एक पशुपतिनाथ की मूर्ति मिली है अभी जस्ट बताया हूं, और एक नाचते हुई नर्तकी का मूर्ति मिली है, कहां से, तो मोहनजोदड़ो से। जो यहां पे मूर्ति मिली है उसमें क्या है, पशुपतिनाथ की मूर्ति है जिनके चारों ओर हाथी, गेंडा, चीता विराजमान है। तीन मुख वाले देवता यहां पे मिले मोहनजोदड़ो से, और यहीं पे जो है कांस की मूर्तियां भी मिली है। कहां पे, तो मोहनजोदड़ो से मिली है, जो कि नर्तकी करती हुई, मतलब नाचते हुई जो है कांसे की मूर्तियां मिली है मोहनजोदड़ो से। तो ये चीज ध्यान रखना है, गलती कभी भी ना हो आपसे। चलिए नेक्स्ट पॉइंट की ओर चलते हैं। हड़प्पा की मोहरों पर सबसे अधिक एक श्रृंगी पशु का अंकन मिलता। जो हड़प्पा में मोहरों थी, मोहर जो लगाया जाता था, छापा मारा जो दिया जाता मोहर, उस पर सबसे अधिक जो है एक श्रृंगी पशु को अंकन किया गया है। ध्यान रखिएगा, एक श्रृंगी पशु को अंकन किया गया, इतना याद रखिएगा हड़प्पा की मोहरों पे। नेक्स्ट है मनके बनाने के कारखाना लोथल और चाहुनदरों से मिले हैं। मनके बनाने का मनके बनाने का जो कारखाना है वो कहां से मिला है? तो याद रखिएगा लोथल और चाहुन दरों से मिला हुआ है। याद रखिएगा मन के मतलब क्या, मन को एक तरीके से लोथल और दूसरे तरीके से चाहुंदरो, दोनों को ध्यान रखना। यहां से जो है ये कारखाना था, जो कारखाना मिला है लोथल और चाहुंदरो से। सिन्धु सभ्यता की लिपि जो थी वो भाव चित्रात्मक थी। जो यहाँ की लिपि थी, लिपि मतलब समझ में आ रहा होगा ना, लिपि मतलब क्या है, आप जो लिपि लिखते कौन से है, तो देवनागरी लिपि लिखते हैं यानी हिंदी, तो वहां का जो लिपि होता था वो भाव चित्रात्मक होता था। एक लिपि दाईं से बाईं की ओर लिखी जाती है, ध्यान रखिएगा, एक लिपि दाईं से बाईं की ओर लिखी जाती है। और जब अभिलेख एक से अधिक पंक्तियों का होता था तो पहली पंक्ति दाईं से बाईं और दूसरी पंक्ति बाईं से ओर लिखी जाती थी। बस इसको थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट जो है भाव चित्रात्मक था। नेक्स्ट है सिन्धु सभ्यता के लोग ने नगरों और घरों के विन्यास के लिए ग्रिड पद्धति अपनाई थी। नगर और घरों का विन्यास जो किया जाता था सिन्धु सभ्यता में, वो ग्रिड की पद्धति अपनाई थी। ध्यान रखिएगा, सिन्धु सभ्यता में ग्रिड की पद्धति। अब नेक्स्ट जो है, घरों के दरवाजे और खिड़कियां जो होती है सड़क की ओर ना खुलकर पिछवाड़े की ओर खुलती थी। आज भी पुराने घरों में आप देखिएगा तो जो दरवाजा मेन होता था वो घर के आगे नहीं पीछे की ओर खोला जाता। यहां पे आप सोच सकते हैं पीछे की ओर क्यों खोला जाता था, क्योंकि जो औरतें होती थी वो सामने से ना इंटर कर सके, जिससे कि जो गैर मर्द या कोई लोग उसे देख ना सके, क्योंकि पर्दा पड़ता था उस टाइम में, इसीलिए जो है पीछे से दरवाजा रखा जाता था जो कि आसानी से घर के अंदर एंट्री किया जा सकता। तो ध्यान रखिएगा, घरों के दरवाजा और खिड़कियां जो होती है सड़क की ओर ना खोलकर पिछवाड़े की ओर खुलती थी, सड़क की ओर भी नहीं खुलती थी, जिससे कि सड़क के लोग जो है देख सकें। बस दिमाग लगाइए, मतलब क्या था, पूरे तरीके से सजग थे वहां के लोग। तो खिड़कियां और दरवाजे दोनों सड़क की ओर ना खुलकर पिछवाड़े यानी पीछे की ओर खुलते थे। और केवल लोथल जो नगर था उसमें घरों के दरवाजे मुख्य ओर की तरफ खुलते थे। याद रखिएगा लोथल ही था, ध्यान रखिएगा लोथल ही था जहां के दरवाजे जो है मुख्य सड़क की ओर खुलते थे। लोथल जो है, क्योंकि लोथ थे वो आसानी से पीछे से नहीं जा सकते थे, वो सड़क रास्ते से ही जा पाते थे, क्योंकि पीछे से अगर ले जाइएगा तो वो चल नहीं पाएंगे, लोथ हैं। तो इसीलिए ध्यान रखिएगा जो सड़कों की ओर ही सिर्फ लोथल में होता था। क्या कभी भूलिएगा, आजमा लीजिए। जनरली अगर घर को देखिए तो दरवाजे और खिड़कियां पिछवाड़े में होती थी, ध्यान रखिएगा सिन्धु सभ्यता में। लेकिन अगर लोथल को लेकर दीजिएगा तो ये क्या होती थी, ये मुख्य सड़क की ओर ही खुलते थे। बस ट्रिक लगा लीजिए, कभी ना भूलिएगा, हमेशा ये सब क्वेश्चन पूछा जाता है। सिन्धु सभ्यता की मुख्य फसल जो थी वो थी गेहूं और जौ। उस टाइम की जो सबसे मुख्य फसल थी गेहूं और जौ। अब यहां से क्वेश्चन ये उठता है कि सर अगर गेहूं और जौ दोनों रहेगा तो कौन सा मारेंगे पहले, तो सबसे पहला है गेहूं है, आपको गेहूं मारना होगा। और अगर Bpsc का एग्जाम में पूछ रहा है तो अगर दोनों ऑप्शन दिया है तो आपको ई ऑप्शन मारना होगा, एक या एक से अधिक। क्लियर हो गया। नेक्स्ट है सेंधव वासी मिठास के लिए जो है शहद का प्रयोग करते थे। उस टाइम में शहद होता था मिठास के लिए, मीठा जो होता था ना, अभी हम लोग उपयोग करते हैं मीठा के लिए, अलग अलग मटेरियल है, वैरायटी है, उसको यूज करते थे। लेकिन सेंधव वासी जो थे, सिन्धु सभ्यता के लोग जो थे, मिठास के लिए शहद और फसल के लिए सबसे पहले गेहूं, याद रखिएगा, उसके बाद जौ।
मिट्टी से बने हल का साक्ष्य जो है बनवाली में मिलता है। ध्यान रखिएगा, मिट्टी का जो साक्ष्य मिलता है वो किसमें मिलता है? तो वनमाली में मिलता है। देखिए अब मिट्टी से बने हल, मिट्टी से जो बना हुआ हल है उसका साक्ष्य बनमाली से मिलता है। अब याद करने के लिए क्या है? बनमाली, माली जो है सींचता किससे है? अब याद कीजिए, सींचेगा किससे? उसको हल से ही तो सींचेगा, अपनी जो बागवानी करेगा वो किससे करेगा? हल से करेगा, बनवाली। तो जहां पे हल का साक्ष्य मिलेगा वो कहां पे मिलेगा? बनवाली में मिलेगा। आप आसानी से टिक के थ्रू आप आसानी से टिक कर लीजिएगा और सही हो जाएगा आपका। नेक्स्ट है रंगपुर और लोथल। ध्यान रखिएगा, रंगपुर और लोथल से चावल के दाने मिले हैं। रंगपुर और लोथल ये दोनों क्षेत्र ऐसे हैं जहां से क्या है, चावल के दाने मिले हैं। लेकिन सबसे पहले सिन्धु सभ्यता की मुख्य फसल कौन थी? तो याद रखना गेहूं और जौ, कंफ्यूजन नहीं लेना। लेकिन अगर पूछेगा कि लोथल से यानी कि चावल के दाने कहां से प्राप्त हुए हैं, ऑप्शन दे देगा लोथल, रंगपुर, या फिर आपको दे देगा बनवाली, ठीक है ना। तो इस सब ऑप्शन देगा तो आपको बताना होगा कि लोथल और रंगपुर और लोथल दोनों है, तो ऑप्शन नंबर ई मारना होगा। अब मिले हैं जिससे धान की खेती का होने का प्रमाण भी मिलता है। अगर चावल मिला है तो धान की खेती से ही चावल होगा, ये तो साक्षात है। और ये कहां से मिल रहा है? तो आपको लोथल से मिल रहा है। हल कहां से मिला? बनवाली से मिल रहा है। सबसे प्रमुख फसल कहां कौन सी है? तो गेहूं है। मिठास के लिए शहद का उपयोग करते हैं। लोथल से ही आपको चावल और रंगपुर से ही आपको क्या है, चावल के दाने मिलना शुरू हो गए हैं। चावल के प्रथम साक्ष्य जो है वो लोथल से ही प्राप्त हुए हैं। ध्यान रखिएगा, चावल के प्रथम साक्ष्य लोथल से ही प्राप्त हुए हैं। तो लोथल से देखिए कितना इंपॉर्टेंट है लोथल आपके लिए। सबसे पहले लोथल जो था उस टाइम का क्या था, बंदरगाह था। एक लोथल ही था जहां पे सड़कें जो खुली होती थी पूरे सिंधु सभ्यता में, वो पिछवाड़े में होती थी सड़क और खिड़कियां। लेकिन लोथल नगर एक ऐसा था जो कि सबसे बड़ा नगर कहलाता था, उसकी जो घरों के दरवाजे मुख्य जो होती थी वो सड़कों की ओर ही खुलते थे। यहां यह भी इंपॉर्टेंट हो जाता है। आगे लोथल में अगर चले आइए तो यहां से चावल के भी साक्ष्य मिलते हैं। अब नेक्स्ट जो है सुरकोतदा, सुरकोतदा, कालीबंगन और लोथल से जो है सैंधवकालीन घोड़े के अस्तर पंजियां मिली हैं। कहां कहां से, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट है। सुतकोतदा, कालीबंगन और लोथल, ये तीनों जगह से जो है वो क्या मिली है, घोड़े के अस्तर पंजियां मिली है। घोड़ा कहां से मिलेगा? लोथल से मिलेगा। अब देखिए याद करने का ट्रिक बताता हूं। लोथल, लोथ है तो पैदल तो चलेगा नहीं, तो इसके लिए क्या चाहिए, घोड़ा चाहिए आपको। कालीबंगन, कालीबंगन मतलब क्या है, एक क्या है, एक व्यवस्था है, एक जगह है, नगर का नाम है, जहां पे क्या किया जाता है पूरे तरीके से क्या है, एक बस ट्रिक याद करने के लिए यहां पे ईंटों को पकाया जाता है, खेतों को जो है कोड़ा जाता है, ठीक है ना। तो ये कालीबंगन से मिला। तो यहां भी क्या है, सब कुछ के लिए घोड़े का ही उपयोग किया गया होगा खेत को कोड़ने के लिए। प्लस में मिट्टी लाके जो मिट्टी लाके जो बनाया जाता था ईंट, वो भी कहां से, घोड़े पे ही लाद के बनाया जाओ। और सुरकोतदा, सुरकोतदा में भी घोड़े के अस्तर पंजियां मिले। तो दो याद रहेगा तो तीसरा अपने आप याद हो जाएगा। बस दिमाग यूज कीजिए, आपका कभी गलत नहीं होगा। यही है Lucent में जिनका बार बार प्रीलिम्स होता है ना, वो यही काम करते हैं जो हम आपको सिखा रहे हैं, वो आपको कभी नहीं सिखाएंगे। आपको अगर ये लग रहा बोर्ड है तो फिर रिजल्ट से आप दूर हैं। धरती पे कोई ऐसी पावर नहीं आपका रिजल्ट को आपके घर में लाके दिखा दे। मैं आपको कभी भी डिमोटिवेट नहीं करता हूं, याद रखिएगा, कड़वी जरूर बोलता हूं, डिमोटिवेट नहीं करता हूं। आपको हमेशा सच बोलने की कोशिश करता हूं कि आप भी इसी तरीके से घुलिए मिलिए, क्योंकि सागर है, इस सागर को पूरा उठा के पीना है तो बिना दिमाग के नहीं पी पाइएगा। क्लियर है? तौल की इकाई संभवतः 16 के अनुपात में होता था। अब देखिए तौल की इकाई जो है संभवतः क्या है, 16 के अनुपात में होता है, यानी कि 16 आना। उस टाइम में क्या चलता था होगा, 16 आना याद कीजिए, जिसको क्या है पूरा एक रुपया बोला जाता था। बस ट्रिक याद कीजिए कि जहां पे तौल की इकाई होगी वो 16 आना, 4 आना, उसके बाद 8 आना बोलते थे जिसको 50 पैसा बोलते थे, उसके बाद 12 आना बोलते थे जिसको 75 पैसे बोलते थे, उसके बाद 16 आना बोलते थे जिसको 1 रुपया बोलते थे, यानी 16 के अनुपात में होता था। चार चार का अनुपात होता था, 4, 8, 12 और 16, यानी 16 के अनुपात में तौल की इकाई होती थी। क्या कभी भूलिएगा? आपको लगता है क्या? आगे जब हम लोग इसको डिटेल से पढ़ाएंगे, ऑप्शनल में पढ़ाएंगे, तो और मजेदार इंटरेस्टिंग तरीके से पढ़ाएंगे। और कल नहीं तो परसों तक तो जरूर हम सिन्धु सभ्यता में इंटर कर जाएंगे, जबकि बेहतरीन तरीके से आपको समझाएंगे। यहां तो प्रीलिम्स की क्लास चल रही है। सैंधव सभ्यता के लोग यातायात के लिए 2 पहिए और 4 पहिए वाली बैलगाड़ी या भैंसा गाड़ी का उपयोग करते थे। अब देखिए यहां पहियों की बात हो रही है कि 2 पहिए और 4 पहिए वाली, यहां पे यूज जो किया जाता था वो बैलगाड़ी का और भैंसा गाड़ी का प्रयोग किया जाता था। इसमें तो कोई दिमाग लगाने की कोई जरूरत ही नहीं है और ऐसा इजी क्वेश्चन भी इतना नहीं पूछेगा। नेक्स्ट है मेसोपोटामिया के अभिलेख में वर्णित मेलुहा शब्द का अभिप्राय है सिन्धु सभ्यता से ही है। मेलुहा शब्द जो है सिन्धु सभ्यता से ही जो है ये मिलता किससे, तो मेसोपोटी-, मेसोपोटामिया के अभिलेख होते थे। अब देखिए ये अभिलेख समझ में आता है ना, उस टाइम में जहां पे लिखे जाते थे, अभी जो लिखे जाते किसमें लिखे जाते, किताब में लिखे जाते थे। उस टाइम होता था पत्थरों पे लिखे जाते थे, कहीं कोई जगह होती थी दीवारों पे लिखे जाते थे, हर तरीके का जहां पे मिला वहां पे लिख दिया जाता, स्तंभ पे लिखे जाते थे, वहां पे लिख के वहां लगा दिया जाता था। आज भी आप घरों के आगे देखते होंगे, घर बनते हैं तो वहां पे लिखा होता है ये सुजीत कुमार, ये पोस्ट, ये डिग्री, ये एड्रेस, ये पता। वो क्या है, वो स्तंभ ही तो है, वो पहचान ही तो है। तो उसी तरीके से वो अभिलेख होता था जिसमें पूरी कहानियां उसमें लिखी होती होती है। नेक्स्ट आते हैं सैंधव, सैंधव हड़प्पा संस्कृति का शासन वर्णिक वर्ग के हाथों में थे। ध्यान रखिएगा, सैंधव हड़प्पा संस्कृति का जो शासन था वो किसके हाथ में था, तो याद रखिएगा वर्णिक वर्ग के हाथों में था। नेक्स्ट है पीगट ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो को एक विस्तृत साम्राज्य का जुड़वा राजधानी कहा है। किसको किसको, तो ध्यान रखिएगा पीगट ने, ध्यान रखिएगा पीगट ने हड़प्पा और मोहनजोदड़ो, एकदम याद रखिएगा, जो कि एक विस्तृत साम्राज्य का जुड़वा राजधानी कहा गया है। क्लियर है?
नेक्स्ट है सिन्धु सभ्यता के लोग धरती को उर्वरता की देवी मानकर उसकी पूजा करते थे। तो कहां के लोग जो है धरती की उर्वरता को देवी मानकर पूजा करते थे? तो याद रखना है कि सिन्धु सभ्यता के ही लोग जो थे वो धरती को उर्वरता की देवी मानकर उसकी पूजा करते थे। और खेती करने का कहां पे साक्ष्य मिलता है? तो कालीबंगन में, याद रखिएगा जुताई का, तो ध्यान रखिएगा उर्वरता की देवी माना जाता है। नेक्स्ट है वृक्ष पूजा, शिव पूजा का प्रचलन का साक्ष्य सिन्धु सभ्यता से मिले, जहां पे वृक्षों की पूजा की जाती है, शिव की पूजा की जाती है, इसका भी साक्ष्य सिन्धु सभ्यता में मिलता है। साथ साथ में उर्वरता की देवी मानकर इसकी पूजा भी किया जाता है सिन्धु सभ्यता में। तीन चीज याद रखना है, याद रखिएगा, किसकी किसकी? तो पेड़ों की पूजा एक, दूसरा शिव की पूजा दो, और उर्वरती उर्वरता की देवी यानी कि भूमि धरती को वो पूजा किया करते थे। क्लियर है? नेक्स्ट है स्वास्तिक चिन्ह संभवतः हड़प्पा सभ्यता की देन है। ये स्वास्तिक इस तरीके का चिन्ह होता है, ध्यान रखिए, ओ सॉरी, स्वाक्षिक जो स्वास्तिक होता है इस तरीके का चिन्ह होता है, याद रखिएगा, ठीक है ना। यानी कि स्वास्तिक चिन्ह संभवतः हड़प्पा सभ्यता की ही देन है। जो आप घर में रखे हुए हैं तो उसको बार बार देखिए और थोड़ा सा दिमाग लगाइए, क्या आखिर ये चिन्ह कहां से आया गया है और क्यों ये दिया जाता है, ये शुभ माना जाता है, इसीलिए ये कहां की देन है? तो हड़प्पा सभ्यता की देन है। और आज 21वीं सदी में भी हम घरों के आगे इसको लगाते हैं, जहां लक्ष्मी और गणेश भगवान की पूजा की जाती है। इससे यानी कहीं ना कहीं देवताओं का ही है। और यह चिन्ह से सूर्य उपासना का अनुसरण किया जाता, मतलब क्या, सूर्य उपासना उस टाइम में अनुसरण किया जाता था। सिंधु घाटी के नगरों में किसी भी मंदिर के अवशेष नहीं मिले। सिंधु घाटी में पूरे तरीके से मंदिर का अवसान है, मतलब कहीं दूर तक कोई नामो निशान नहीं है, ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है सिन्धु सभ्यता में मातृदेवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित था। उस टाइम में जो है मातृदेवी की उपासना सर्वाधिक प्रचलित था सिन्धु सभ्यता में। पशुओं में कुबर वाला सांड इस सभ्यता में लोगों के लिए विशेष पूजनीय था। जो है कुबर वाला सांड, कुबर वाला सांड मतलब क्या हुआ कि जो क्या है झुका हुआ होता था कुबर वाला सांड, उसको जो है यहां के लोग जो है विशेष पूजनीय यानी कि पूजते थे कुबर वाले सांप को, सांड को। नेक्स्ट आते हैं स्त्रियां मृण मूर्तियां यानी कि मिट्टी की मूर्तियां को अधिक मिलने से ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि सैंधव समाज जो है मात्र सत्तात्मक समाज था। अगर स्त्रियों की मिट्टी की मूर्तियां अधिक पाई जाती है, इससे यह पता चलता है कि उस टाइम में सैंधव सभ्यता, सिन्धु सभ्यता जो है वो मात्र सत्तात्मक समाज था, जहां के पे माता का ही बोलबाला था, जहां पे मा, माता ही सर्वोपरि थी। और आज के डेट में अगर देखा जाए तो पितृसत्तात्मक समाज है, जहां पे पिता का ही बोलबाला होता है। क्लियर हो रहा है ना? यानी कि सैंधव सभ्यता जो था, सिन्धु सभ्यता जो था, वो क्या था? मातृसत्तात्मक था, एकदम याद रखिएगा। और हमेशा यही सब क्वेश्चन देखें आपको क्लीन बोल्ड करता है। प्लीज आपसे हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है, ये सब चीज को सुनिए ना, थोड़ा सा दिमाग में यूज कीजिए, लगाइए। किसी भी हालत में रिजल्ट इस बार ना रुके। क्वेश्चन यहां से ही पूछेगा, यही उठाएगा क्वेश्चन और आपको गिरा के रख देगा।
इसलिए गलती से भी जो पढ़े हैं वो आपसे गलती ना हो, आपसे हम इतनी उम्मीद जरूर करते हैं। नेक्स्ट है सैंधववासी सूत यानी कि सूती और ऊनी वस्त्रों का प्रयोग करते थे। मतलब क्या, वस्त्र जो उपयोग वो करते थे वो सूती का करते थे और ऊन का करते थे। सूती और ऊन जो होता है आज के डेट में ऊन का उपयोग करते होंगे, जाहिर सी बात है ठंड के दिनों में करते थे। सूती जो है गर्मियों के दिनों में उपयोग किया जाता होगा, ऐसा है। नेक्स्ट है मनोरंजन के लिए सैंधववासी मछली को पकड़ना, शिकार करना, पशु पक्षियों को आपस में लड़ाना, चौपर पाशा खेलना का साधन का उपयोग करते थे। ये तो पकड़ना आसान ही है, मछली शिकार पशु पक्षियों से आपस में आज भी क्या है लड़ाया जाता है, कई जगह में आपको देखने के लिए मिल जाएगा। सिन्धु सभ्यता के लोग जो है काले रंग के डिजाइन किए हुए लाल मिट्टी के बर्तन बनाते थे। यहां पे जो है काले रंग का ही डिजाइन किया जाता था सिन्धु सभ्यता में, जो कि लाल मिट्टी के बर्तन बनाए जाते थे। सिन्धु सभ्यता के लोग तल, ध्यान रखिएगा, तलवार से परिचित नहीं थे। अगर आपसे पूछ देगा कि क्या सिन्धु सभ्यता के लोग जो है इनमें से किससे परिचित नहीं थे, अब ऑप्शन देगा तलवार, तीर धनुष, भाला और इनमें से कोई नहीं। तो अगर आपको पता होगा कि सिंधु घाटी के जो लोग होते थे वो जो है किससे परिचित नहीं थे, तो तलवार से वो परिचित बिल्कुल भी नहीं थे। अगर ये पता होगा तो आप तलवार मारिएगा और आपका सही हो जाएगा, नहीं पता होगा तो अपना माथा खुरेसते रहिएगा और बाहर निकाल के अफसोस में डूब जाइएगा। नेक्स्ट जो है कालीबंगन एकमात्र हड़प्पा कालीन स्थल था। जो कालीबंगन था जो कि एकमात्र हड़प्पा कालीन स्थल माना जाता कालीबंगन। और कालीबंगन से ही आपको क्या मिलता है, ईंटों पे जो चित्रकारी नक्काशी किया जाता है वो कालीबंगन से ही मिल रहा है। खेती के साक्ष्य जो है कालीबंगन से ही मिला है, याद आ रहा है ना। तो इस तरीके से पढ़िए जिससे कि आप आसानी से पास कर सकें, इसका ख्याल रखिए, क्योंकि इतना मेहनत और ये सात पेज तो आसानी से मैं दस मिनट में बोल दूंगा, लेकिन इतनी मेहनत इसलिए करता हूं ताकि आपके दिमाग में पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर तरीके से अंदर जाना चाहिए, जिससे लगे कि हां हमने आज पढ़ा और मजा आ गया, तो सही है। नेक्स्ट है कालीबंगन एकमात्र हड़प्पा कालीन स्थल था जिसका निचला शहर जो है समान लोगों के रहने हेतु किलों से घिरा हुआ था। और कालीबंगन का अर्थ है काली चूड़ियां। यहां के पूर्व हड़प्पा स्तर पर खेत जोते जाने के अग्नि पूजा की प्रथा भी प्रमाण मिले हैं। अब देखिए सबसे पहली बात, कालीबंगन एकमात्र हड़प्पा कालीन स्थल है, सही है। अब कालीबंगन का मतलब क्या होता है, इसका अर्थ क्या होता है, काली चूड़ियां होता है। इसके निचला जो शहर है कालीबंगन का, जो निचला सब समान लोग से जो रहते हैं जिसको कहते हैं निचला शहर, ये समान लोग से जो रहते हैं वो क्या है, किलों से घिरा हुआ था, मतलब चारों तरफ से किले घेरे हुए होते थे। और हड़प्पा स्तरों में खेत जोत जाने का और अग्नि पूजा का प्रथा का प्रमाण भी कालीबंगन से ही मिला है। खेत जोतने का और अग्नि पूजा दोनों का आगे भी मैंने बता चुका हूं। अग्नि पूजा कालीबंगन से मिला, क्योंकि अग्नि पूजा में दो चीज बताए थे, एक लोथल बताए थे, इसलिए क्योंकि लोथल क्या था याद कीजिए आपको, बंदरगाह था, बंदरगाह उस टाइम के जो सिंधु सभ्यता था उसके बंदरगाह का नाम था लोथल था। वहां पे क्या था, एक देश से दूसरे देश जाते थे तो ठंड की वजह से क्या है अग्निकुंड रखते थे, तो अग्नि होता था, तो यहां से ये भी। और कालीबंगन में क्या ईंटों को पकाया जाता था, तभी उस पर नक्काशी की जाती थी। एक ट्रिक के माध्यम से आपको मैंने बताया था। नेक्स्ट है पर्दा प्रथा, वेश्यावृत्ति सिंधु सभ्यता में प्रचलित थी। मतलब क्या पर्दा प्रथा, पर्दा प्रथा मतलब क्या, स्त्रियां पर्दों पर रहती थी, वो कभी भी अपने आप घूंघट में, मतलब समझ में आ रहा है, घूंघट में अपने आप को छुपा कर रखती थी, गैर मर्द से आंख ना मिलाती थी, ना देखने की कोशिश करती थी उस टाइम में। और वेश्यावृत्ति, वेश्यावृत्ति मतलब क्या, एक स्त्रियों को एक से अधिक पति हुआ करता था, कभी उसके पास कभी उसके पास, तो इसको कहते हैं वेश्यावृत्ति। कभी यहां जाना कभी वहां जाना, कभी वो पति हुआ कभी वो, तो ये जो है उस टाइम में सैंधव सभ्यता में बहुत प्रचलित था। नेक्स्ट है शवों को जलाने एवं गाड़ने, यानी दोनों प्रथाएं प्रचलित थी। यानी कि अगर देखा जाए तो उस टाइम में हिंदू और मुस्लिम दोनों के साक्ष्य मिलते हैं। जहां मुस्लिम एक तरीके से क्या है, या फिर कहिए तो क्रिश्चियन ईसाई के भी साक्ष्य हो सकते हैं। अगर एक तरीके से देखिए तो जलाया जाता जहां हिंदुओं का है, दफनाया जाता वहां पे मोस्ट प्रॉब्ली जो है वो किसका था, तो मुस्लिमों का था। तो यहां पे जलाया और दफनाया दोनों प्रथाएं प्रचलित थी। हड़प्पा में सबों को दफनाना, जबकि मोहनजोदड़ो में जलाने की प्रथा थी। मतलब क्या है कि हड़प्पा में जो होता था वो सबों को दफनाया जाता था, ध्यान रखिएगा, हड़प लेना माने दफना देना, याद हो गया ना। मोहनजोदड़ो मतलब क्या है, एकदम पूरे तरीके से जोत दो, मतलब क्या जला दो, खत्म कर दो। अब क्या भूलिएगा कभी, हड़प्पा में हड़प कर लेना मतलब धड़, मतलब क्या है, उसको एक तरीके से क्या करना, दफना देना, मतलब हड़प लेना, हड़प नीति यानी दफना देना। और मोहनजोदड़ो मतलब पूरी तरीके से क्या करो, जला दो, ये याद रहेगा। लोथल और कालीबंगा युग में जो है समाधियां मिली है, लोथल और कालीबंगा से जो है समाधियां यहां से प्राप्त हुई है। सैंधव सभ्यता के विनाश का संभवतः सबसे प्रभावी कारण जो था वो बाढ़ था। कई बार क्वेश्चन पूछता है कि सैंधव सभ्यता का विनाश का कारण क्या था, तो बहुत तरीके का आएगा, ठीक है ना। यहां के लोग का एकाएक विनाश हो गया, धरती फट गई, बाढ़ आ गया, सुनामी आ गई, भूकंप आ गया, या प्लेग फैल गया, और कई कई रोगी मतलब क्या है एक तरीके का रोग फैल गया और रोग से सारे के सारे विनाश हो गए। ऐसे अगर आज के डेट में देखा जाए तो अगर यह पूछा जाए कि इक्कीसवीं सदी का विनाश कैसे हुआ, ऐसा हो सकता है कलयुग का ही विनाश कैसे हुआ, फॉर एग्जाम्पल। तो अभी कोरोना फैला और कोरोना ने क्या किया, पूरे चपेट में 131 करोड़ को लेकर निगल गया, यानी पूरे के पूरे अस्तित्व जो है वो क्या हो जाएगा, समाप्त हो जाएगा। तो लोग को पढ़ने में मिलेगा कि अच्छा उस टाइम में कैसे समाप्त हुआ था, तो महामारी का कारण रहा होगा। उसी तरीके से याद रखिएगा सिंधु सभ्यता जो है वो बाढ़ का कारण बना था, और क्योंकि सिंधु सभ्यता का जो विकास हुआ था, जो लोग रहते वो कहीं ना कहीं नदियों के किनारे हुआ था और बाढ़ की वजह से ये सभ्यता का अंत हो गया था। आग में पकी हुई मिट्टी जो है टेरकोटा कहा जाता था, ध्यान रखिएगा, आग में पकी हुई मिट्टी जो होता था वो टेराकोटा कहा जाता था, क्योंकि जब आग में पकती है मिट्टी तो अपना आकार बनाती है, टेढ़ा हो जाती है, एकदम टाइट हो जाती है, तो ऐसे याद रखिएगा आग में पकी हुई मिट्टी टेराकोटा हो जाता था।
नेक्स्ट थोड़ा सा यहां पे जानना है, सब कुछ नहीं, बस इंपॉर्टेंट। जैसे हड़प्पा कहां है, इसका रावी नदी के पास में है। और इसके उत-, उत्खननकर्ता कौन है, तो ध्यान रखिएगा दयाराम साहनी और माधो स्वरूप वत्स। और समय क्या था, 1921। और स्थिति कहां है, तो पाकिस्तान के मोंटगोमरी जिला में, ध्यान रखना है। उसी तरह मोहनजोदड़ो आप याद रख लीजिए, चाहुनदरोर याद रख लीजिएगा, कालीबंगा याद रखिएगा और लोथल याद रखिएगा, जो मैं बता रहा हूं उसी को याद रखिएगा। उसके बाद धौलावीरा याद रखिएगा और सुतकोंगदा याद रखिएगा। और इसमें आपको क्या याद रखना मैं बताता हूं, ये सब याद रखना है। और इसके साथ में आपको ये चीज, ये क्षेत्र याद रखना बस कि कौन से क्षेत्र में है, इसको थोड़ा सा आपको ध्यान रखना, बाकी इसकी कोई जरूरत नहीं है। इसकी जरूरत जो है इसमें ये दोनों दयाराम साहनी और राखाल दास बनर्जी जो कि मोहनजोदड़ो के उत्खनन करता है, बस ये दोनों को याद रखना, बाकी की जरूरत नहीं है। और अगर बाकी पूछेगा तो आपसे क्या किसी से नहीं बनेगा, लेकिन ये जगह स्पेस आपको याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आज जो था सिन्धु सभ्यता, हमने कोशिश किया कि अपने आसान भाषा में बच्चों की तरह ट्रिकी आपके दिमाग में फिट कर दूं कि अगर यहां से आयु क्वेश्चन पूछता है तो आपका जो है गलत होने का कोई सवाल ही नहीं उठता है। कैसा लगा ये वीडियो हमें ज़रूर बताइएगा, और हाँ अगर वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ शेयर कीजिए, और हाँ कमेंट करना गलती से भी ना भूलिए। अगर आप देखते हैं तो आपका एक फ़र्ज बनता है कि आप कमेंट कीजिए, क्योंकि हमारी मेहनत का परिणाम आपका कमेंट होता है। और हाँ सजेशन ज़रूर देने की कोशिश कीजिए कि और इसमें अच्छा क्या किया जा सकता है। पूरी तरीके से आप आज़ाद हैं बताने के लिए। थैंक यू, नमस्कार।